मित्रों आज का विशह है मूत्र नली में संक्रमण, UTI, Urinary Tract Infection तो Urinary Tract Infection यानि मूत्र नली में होने वाला Infection आम तोर पर पाये जाने वाली समेश्याओं में से एक है और इस संक्रमण में मूत्र नली मूत्रासर और यहां तक की गुर्दे भी प्रभावित हो जाते हैं इसे UTI के नाम से जाना जाता है इसके लक्षन क्या है? बार बार मूत्र त्यागनी की इच्छा होना दर्द के साथ पिसाब आना मूत्र टपकना नीचे पेड़ूं में दर्द रहना बिस्तर पर पिसाब निकल जाना पिसाब रोक न पाना दूरगंध युक्त रक्त मिश्रित मूत्राना बुखार युम हलकी हलकी सर्दी लगना पेट या कमर में दर्द रहना उल्टियां हुना लंबे समय तक दस्ताना बाहरी जननांगों में लाली इत्याद यदि साथ में पथरी हो तो दर्द बहुत तेज होता है मूत्र मवाद के कारण धुधलावा गाढ़ा सा तथा कभी-कभी रक्त भी मूत्र के साथ आता रहता है तीब मूत्रा से सोथ में मूत्र त्याग हो चुकने के बाद भी पेसाब करने की इच्छा बनी रहती है और यदि मूत्र की मात्रा कम आ रही है तो दर्शाता है कि मूत्र संस्थान में कहीं रुकावट है इसका इलाज क्या है कि इसमें ज्यादा से ज्यादा पानी पिएं और एक टेबलट और एक सीरफ आता है नेरी नाम की एक सीरफ आती है जिसे सुबह साम दो-दो ढकन पीना है चाहे तीन बार आप पी सकते हैं दो-दो ढकन और नेरी नाम की टेबलट आती है जो सुबह साम एक-एक गोली ले सकते है रोगी को इसमें क्या खाना चाहिए क्या नहीं खाना चाहिए रोगी को जहां तक हो सके अधिक मात्रा में जल पीना चाहिए नीवु का ताजा रस, नारियल का पानी, संतरे का रस, गन्य का रस और अनानास का रस इस रोग के लिए बहुत उप्योगी है रोगी को सेव, अंगूर, आडू और आलू, बुखारा, आदि, फल, अधिक मात्रा में देना चाहिए कि इस रोग में गाजर का रस बहुत लावदायक है